Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप gents half sweater, full sweater, jacket, ladies sweater, cardigan, koti, girls sweater, girls top, बच्चों के ऑल प्रोजेक्ट, Cap आदि में अप्लाई कर सकते हैं। बनके बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होगा। इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फोर के मल्टीपल में फंदे डालने हैं, प्लस हमने वन फंदा एक्स्ट्रा डालना है। दस नंबर की सिलाई में हमने इस पैटर्न को बना लेना है। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे, धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, धागा पीछे करेंगे, एक फंदे को हम डबल रोल करके बुनेंगे। तो देखिए सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और एक फंदे को ऐसे डबल रोल करके बुन लेंगे। फिर धागा अपनी साइड, नेक्स्ट हमने सेम प्रोसेस रिपीट करना है। एक दो तीन, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे करेंगे, एक फंदे को हम डबल रोल करके बुनेंगे। तो देखिए ऐसे सीधी साइड से सिलाई डालेंगे और देखिए एक दो, इस तरीके से हमने इस फंदे को डबल रोल करके बुनना है। फिर देखिए तीन फंदे उल्टे बुन लेंगे, फिर एक फंदे को हम डबल रोल करके बुनेंगे, फिर धागा अपनी साइड, लास्ट में हमने तीन फंदे उल्टे बुनने हैं और लास्ट का फंदा सीधा बुन लेना है। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से हमारे फर्स्ट रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से जो फंदे उल्टे आए हैं ये बैक साइड से सीधे आएंगे। तो देखिए तीन फंदे सीधे, एक दो तीन, धागा अपनी साइड करेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो फंदा हमने डबल रोल करके बुना है बैक साइड से इसको ऐसे सीधी साइड से सिलाई डालेंगे इस फंदे में, जैसे सीधा फंदा बुनते हैं, और इस फंदे को सिंगल करेंगे और इसको हम बिना बुने ही उतार लेंगे। फिर धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, नेक्स्ट फंदा देखिए इस तरीके से हम सीधी साइड से नेक्स्ट फंदे में सिलाई डालेंगे और इसको डबल से सिंगल करेंगे और इसको बिना बुने ही उतार लेंगे। फिर धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, धागा अपनी साइड, नेक्स्ट फंदा हमने बिना बुने ही उतार लेना है। फिर लास्ट में हमारे तीन फंदे सीधे आएंगे और लास्ट का फंदा उल्टा आ जाएगा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो। अब थर्ड रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे बुनेंगे, फिर धागा पीछे। देखिए जो बिना बुना फंदा है सीधा वाला, इसको हम सीधा ही बुनेंगे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, धागा पीछे, सीधे फंदे को हम सीधा बुनेंगे, धागा अपनी साइड कर लेंगे, तीन फंदे उल्टे, फिर एक फंदा सीधा। लास्ट में हमारे तीन फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से फोर्थ रो, पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे, तीन फंदे सीधे, एक फंदा उल्टा, तीन फंदे सीधे, तीन फंदे सीधे बुनने हैं और एक फंदा उल्टा बुन लेना है। तीन फंदे सीधे और एक फंदा उल्टा बुन लेंगे। फिर लास्ट में हम तीन फंदे सीधे बुनेंगे और लास्ट का फंदा उल्टा बुन लेंगे। तो देखिए बैक साइड से पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फिफ्थ रो। अब फिफ्थ रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे। अब देखिए नेक्स्ट फंदे में हमारा पैटर्न आएगा। तो देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में हमें सिलाई डालनी है और एक फंदा बना लेना है। इस तरीके से देखिए एक फंदा बनाया, इस फंदे को देखिए लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे। अब देखिए ये एक्स्ट्रा फंदा और जो नेक्स्ट फंदा है इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक कर लेंगे। ये देखिए फिर धागा अपनी साइड करेंगे, तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे, धागा पीछे, नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा। तो देखिए फर्स्ट होल छोड़ेंगे, सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बना लेंगे। फिर इस फंदे को देखिए लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, एक्स्ट्रा फंदा और नेक्स्ट फंदा इन दोनों को एक साथ बुनेंगे, दो का एक करेंगे। फिर तीन फंदे उल्टे, नेक्स्ट फंदे में पैटर्न आएगा, जो सीधा फंदा है। देखिए ये फर्स्ट होल छोड़ेंगे और सेकंड होल में सिलाई डालेंगे, एक फंदा बनाएंगे, इसको लेफ्ट नीडल में शिफ्ट करेंगे, एक्स्ट्रा फंदा और नेक्स्ट फंदा इन दोनों को एक साथ बुनेंगे। धागा अपनी साइड, लास्ट में देखिए तीन फंदे उल्टे आ जाएंगे, एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फिफ्थ रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए सिक्स रो। अब सिक्स रो में देखिए पहला फंदा उतारेंगे, धागा पीछे कर लेंगे। अब रॉन्ग साइड से हमने सिक्स रो को सीधा बुनते हुए कंप्लीट करने। ये रॉन्ग साइड से हमारी सिक्स रो है और सिक्स रो को हमने सीधा बुनते हुए कंप्लीट करना है। लास्ट का फंदा उल्टा बुन लेना है। तो देखिए ये बैक साइड से हमारी पैटर्न की सिक्स रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की सेवन्थ रो। अब सेवन्थ रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। सेवन्थ रो को हमने पैटर्न की फर्स्ट रो की तरह बुनते हुए कंप्लीट करना है। अब हमने इन्हीं छह सिलाइयों के पैटर्न को बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.